Hello everyone, I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। और आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि अगर आपको एक गवर्नमेंट टीचर बनना है PGT pol science, यानी कि आप अगर इलेवन ट्वेल्थ को पढ़ाना चाहते हैं तो कैसे आप बन सकते हैं, एलिजिबिलिटी क्या है, courses आपको कौन से करने पड़ते हैं, age limit क्या है, सारी बातें आपको बताऊंगा, सैलरी कितनी होती है, तो जो भी इंपॉर्टेंट बातें हैं वो सब इस वीडियो में कवर कर ली जाएंगी। तो आइए वीडियो को अब हम स्टार्ट करते हैं। तो आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपकी कोई क्वेरी हो, अगर आप कुछ पूछना चाहें तो इंस्टाग्राम पे आप मुझे मैसेज भेज सकते हैं, यूज़र नेम आप सभी के सामने लिखा हुआ है। तो चलिए फिर शुरू करते हैं और अब हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि आखिर कैसे बन सकते हैं आप पीजीटी। तो अगर आप PGT pol science बनना चाहते हैं तो एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस में सबसे पहली चीज़ है आपकी मास्टर्स की डिग्री। Pol science का पीजीटी बनना चाहते हो तो pol science में आपने एमए करी हुई हो, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है पहली चीज। और डिग्री या डिप्लोमा इन ट्रेनिंग या एजुकेशन, आपके पास बीएड करी हुई होनी चाहिए, समझ में आ रहा है, बीएड करी होनी चाहिए, एमए आपने करी हुई होनी चाहिए। अगर आपके पास कुछ ऐसा है कि अगर आपने इसी में pol science में पीएचडी की डिग्री ले रखी है इस सब्जेक्ट में, तो आपको रिलैक्सेशन मिलेगी इस वाले दूसरे पॉइंट में। और having obtained first division in higher secondary degree and post graduated, uh, post graduate examination with the mandatory condition that the candidate will acquire the B.Ed or BT qualification within a period not exceeding 3 years from the date of his joining the service. So आप अगर इन दो में अगर आते हो तो आपको ये दूसरे वाले पॉइंट में रिलैक्सेशन मिलती है। अगर आप एक नॉर्मल कैंडिडेट हो तो आपको अपनी बीएड करनी है, बीएड के बाद आपको एमए करनी है। और आपको पता है बीएड करने के लिए सबसे पहली चीज़ है कि आपको ग्रेजुएशन करनी है। So graduation, after that BEd and after that MA. So ये तो आपकी क्वालिफिकेशन चाहिए चाहिए अगर आपको pol science pgt के लिए अप्लाई करना है। और क्या है, एक्सपीरियंस कोई ऐसा कुछ नहीं चाहिए होता। अगर आप यहाँ पे देखो 3 years experience of teaching in a college and high secondary school, high school in the subject concern, आपने पढ़ाया है तो सही है, ठीक है। पे स्केल की बात की जाए तो नौ हजार तीन सौ रुपये माइनस चौंतीस हजार आठ सौ रुपये प्लस ग्रेड पे आपका अड़तालीस सौ रुपये, ठीक है, ये आपका पे स्केल रहने वाला है। और अगर मैं आपको बताऊं age limit क्या है तो देखिए भाई, below 36 years age relaxation will be given as per the table at para 6। आपको अगर मैं बताऊं 36 साल से नीचे नीचे अगर आप हैं, ठीक है, तो आप इसमें जा सकते हैं। गेस्ट टीचर्स के बारे में बात की जाए या फिर कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड जो होते हैं, relaxation in upper age as a one time measure up to the actual time spent as a contractual employee of the same department subject to a maximum of 5 years provided they have worked for at least 180 working years in that particular year. अगर आप पहले से कॉन्ट्रैक्ट में हो तो आप ये लाइन पढ़ सकते हो, इस हिसाब से आपका जो होता है। And teaching in university यानी कि five years of age relaxation to those who are teaching in university. अगर कोई टीचिंग में यूनिवर्सिटी में पढ़ा रहा है तो उनको पाँच साल का एज रिलैक्सेशन मिलता है। ओके, सो ये आपका हो जाएगा। This post is identified suitable for acid attack victim, ठीक है, dwarfism, leprosy cured person, muscular dystrophy, PWD, ठीक है, candidate as per requestation of user department. So इन सभी के लिए ये जो पोस्ट है ये सूटेबल है। और आपको समझ में आ गया होगा कि PGT political science के लिए क्या चाहिए आपको, कि भाई आपको अपनी बीए करनी है, आफ्टर that आपको अपनी बीएड करनी है और उसके बाद आप अपनी मास्टर्स करोगे political science के अंदर और बस आप एलिजिबल हो जाओगे। तो I hope आपको सारी बातें क्लियर होंगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। जय हिंद, जय भारत, बहुत बहुत धन्यवाद।